गुट मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं हम आज के स्टेडी हमारा पार्ट था आम का मोसम उस पार्ट के शब्दर्थ कोशन आंसर हमारे हो गए है उस पार्ट के एक्रसाइज है जो मैं आज आज आपको ये करा रही हूँ जिसमें हमारा कुछ बहुत ही इजी है आप लोग को बहुत मज़ा भी आएगा करते हुए जिसमें पहला है हमारा इन शब्दों का शुद उच्चारण कीजिए यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हैं आपके जिनको आपका सही उच्चारण करना है कि वो कैसे लिखे जाते हैं यहाँ पर लिखा भी है कि उपर के शब्दों के कुछ अक्षरों के नीचे बिंदी लगी है इसे क्या बोलते हैं नुकता करते हैं अक्षरों का उच्छारन अलग होता है ठीक है जैसे इसका प्योग हमारा विदेशी भाषाओं के लिए भी क्या जाता है जैसे अर्वी आ गया फार्सी आ गया अंग्रोजी आ गया तुर्की है हिंदी है ये सारे अलग-अलग विदेशी शब्द हैं तो इनका भाषा इनका यूस किया जाता है तो इने हम विदेशी शब्द भी कहते हैं तो यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हैं जिनको आपको सही करके लिखना है कि हम काफी कैसे लिखते हैं, कमजोर कैसे लिखते हैं, जहर कैसे लिखा जाएगा फकीर कैसे लिखा जाएगा इज़क कैसे लिखा जाएगा मजबूर कैसे लिखा जाएगा अब उसके बाद आता है second question हमारा उसके चार बेटे थे उसकी चार बेटियां थी यहाँ पर हमारा pulling और sterling है जो संग्या शब्द है वो pulling और sterling में change किये जाएगे यानि कि उनका link बदल दिया जाएगा यहाँ पर कुछ रेखांकित है शब्दों के link बदल कर वाकिये दुबारा लिखिए क्या हो गया उनके बुड़े बाप को तो आपको इसमें change करना है ठीक है जो रेखांकित है शब्द उनका link बदलना है आपको ठीक है बचो उसके बाद आता है हमारा ये हमारे कुछ मुहावरे हैं जिनको आपका वाकिय प्रियोग करना है मुहावरों का अपने वाकिय प्रियोग में कीजिए यानि कि ये मुहावरे हैं इनका आपका वाक्य प्रियोग करना अर्थ नहीं लिखना, सिफ वाक्य प्रियोग करना है पारा चरना, कान पर जूना रेंगना, चल बसना या चैन की सांस लेना उसके बाद आपका आता है एक चोटा सा कोश्चन है जो आपका एक्टिविटी के रूप में है लेकिन ये आपको मैं होमवर्प में दूँगी, अभी नहीं दूँगी, अभी आपको सिफ मुहाबरे करने है और आपको ये जो शब्द हैं उनको सही करके लिखना है और आपको ये वाके सही से करके लिखने है जो रिखांकित है ठीके बच्चों, थैंक यू, गॉड ब्लास यू